Hello everyone, government PGT, TGT और पीआरटी तीनों टाइप्स की वैकेंसीज़ के लिए नोटिफिकेशन आउट हो चुका था और जो इंटरव्यू है वो 25, 26 और 27 को रखा गया है। डायरेक्ट इंटरव्यू बेस आपका जो सिलेक्शन होगा और PGT में भी कई सब्जेक्ट्स में अलग अलग टाइप्स की वैकेंसीज़ हैं। तो देखते हैं नोटिफिकेशन को और क्या सैलरी रखी जाएगी और इसके साथ साथ किस किस में वैकेंसीज़ है और किस डिपार्टमेंट में ये वैकेंसीज़ आउट हुई हैं। तो उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि इस तरह की जो वैकें टीचिंग डिपार्टमेंट से रिलेटेड है या पीएचडी एडमिशन से रिलेटेड है, टाइम टू टाइम हम आपको अपडेट प्रोवाइड, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते रहते हैं। तो चलते हैं नोटिफिकेशन की तरफ और जानते हैं इसकी फुल इन्फॉर्मेशन। इसमें आपका कोई भी टेस्ट नहीं रखा गया है, ओनली इंटरव्यू बेस पर आपका सिलेक्शन होगा। तो ये जो नोटिफिकेशन है ये आप साइट से डाउनलोड कर सकते हो। इसके साथ ही एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है और ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। तो देखो 25, 26 और 27 पी पीजी के जो है 25 को इंटरव्यू होंगे, 26 को टीजी के और 27 को प्राइमरी के। अब देख लेते हैं इंग्लिश में PGT की निकली हुई है। आपके पास एमए और बीएड होनी चाहिए, एक ही जो है रिक्त पद है। पीजी इकोनॉमिक्स में वन पोस्ट है, आपकी एमए इकोनॉमिक्स प्लस बीएड होनी चाहिए। PGT commerce में भी वन पोस्ट है, एम कॉम और बीएड होनी चाहिए। TGT साइंस में वन पोस्ट है, सी टेट आपका क्वालिफाइड होना चाहिए, क्योंकि टी TGT के लिए सी टेट होता है बट PGT के लिए सी टेट होता ही नहीं है, तो आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री और बीएड होनी चाहिए। TGT के लिए आपके पास उस फील्ड में आपकी बीएड होनी चाहिए और बीए होनी चाहिए, यानी कि ग्रेजुएशन की degree plus C TET qualified आपका होना चाहिए। और प्राइमरी टीचर्स के लिए आपके पास बारहवीं और डीएड होनी चाहिए। तो जो सैलरी है जो प्राइमरी टीचर की है वो इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, TGT की छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये और PGT की सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये। जो ये नोटिफिकेशन है ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया हुआ है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और आपको क्या क्या लेके जाना है, जन्म तिथि प्रमाण पत्र भारत सरकार द्वारा निर्धारित, अगर आप कोई पहले कहीं job कर चुके हो तो उसका experience certificate, Aadhaar card, PAN card और जो आपकी मार्कशीट है वो ओरिजिनल्स के साथ आपके पास होनी चाहिए। इन ये जो है तो आपके पास फुल जो आपकी सर्टिफिकेट है वो ओरिजिनल होने चाहिए। कोई भी उनमें अगर आपकी गलत पाई जाती है, यानी कि किसी भी टाइप का फॉल्ट पाया जाता है तो आपको वहाँ से निकाला जा सकता है। और इसके साथ साथ आपकी सारी की सारी जो सर्टिफिकेट है वो भी कैंसिल किए जा सकते हैं। तो देखो ये फुल इसके साथ ही ये एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है। ये आठ पेज का जो है नोटिफिकेशन है। ये एप्लीकेशन फॉर्म जो आपको सबमिट साथ में फिल करके लेके जाना है इंटरव्यू के टाइम पे। तो हिंदी और इंग्लिश जिसको आप प्रेफरेंस देते हो उसमें आप देख सकते हो। कॉन्ट्रैक्ट टीचिंग कैटेगरी है ये, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर वैकेंसीज है। और जो एड्रेस है in the chamber of principal central railway school and J R college Kalyan, central railway office of divisional railway manager Mumbai, walk in interview in teaching category, seven working days on availability of period twenty hundred working days and a minimum period of seven working days availability of regular selected candidate whichever is earliest the subject of any instrument from time to time। तो देखो पूरी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से ये सेट साइट दी हुई है, यहाँ से आप ले सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर भी इसमें दिया हुआ है, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट करके फुल इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। और जो एज लिमिट है वो आपकी eighteen to sixty five years है, sixty five years maximum age limit है। तो एज का तो शायद कोई पंगा नहीं होगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, सिर्फ डायरेक्ट इंटरव्यू बेस पर सिलेक्शन हो जाता है तो द बेस्ट है, नहीं होता है तो आपका कुछ ना कुछ वहाँ पर सीखने को ही मिलेगा। And thank you so much. Please share and subscribe my channel. Thank you.